प्रार्थना सभाओं में बाइबल की बातें सिखाई जाती है, परमेश्वर के बारे में सिखाया जाता है। तो आप किसी भी प्रार्थना सभाओं में आके ये आरोप नहीं लगा सकते कि यहाँ पे धर्मांतर हो रहा है। मैं आज हजारों लोगों को बाइबल का वचन सिखा चुका हूँ, खुद बाइबल का वचन सीखा, लेकिन आज तक मैंने अपना धर्म नहीं बदला। अब मैं फिर कहता हूँ, वह मेरा व्यक्तिगत निर्णय है कि मैं yeshu को मानूं, राम को मानूं, अल्लाह को मानूं, जिसको भी मानूं, वो मेरा व्यक्तिगत निर्णय है।
वचन सुनने के बाद जो कुछ भी आपने सीखा हो वो कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपके कमेंट्स हजारों लोग पढ़ते हैं और आशीष पाते हैं।
After listening to the word, do comment whatever you have learned. Thousands of people read your comments and get blessed.
जय मसीह की दोस्तों, प्रेज द लॉर्ड। आप सभी का स्वागत है आज के इस दिन के इस नए पॉडकास्ट में, अ, जिसमें फिर एक बार पास्टर Nikhil gd हमारे साथ मौजूद है। पास्टर, आपका स्वागत है आज के इस पॉडकास्ट में।
थैंक यू.
और, अ, मैं आप सभी को बता दूं, आज का ये जो टॉपिक होगा बहुत ही कंट्रोवर्शियल भी है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, आज का ये जो पॉडकास्ट है ये होगा धर्मांतर के विषय में। और पास्टर के साथ में हम कई सारे बातों को आपके साथ में शेयर करेंगे, कई सारी चीज़ों को हम समझने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार ये है क्या। सो पास्टर, आगे बढ़ने से पहले जैसे आपने सुना कि आज का ये जो टॉपिक है ये है धर्मांतर के विषय में।
हम्म,
सो पास्टर, जैसे कि हम जानते हैं कि ये जो सब्जेक्ट है धर्मांतर का, ये बहुत ही कंट्रोवर्शियल है। मतलब जब भी हम इस टॉपिक के ऊपर बात करते हैं, कई सारे धर्मों को इसमें इन्वॉल्व किया जाता है, कई सारे बातों को इन्वॉल्व किया जाता है, लोगों के विश्वास को इसमें इन्वॉल्व किया जाता है।
हम्म,
और कई हद तक मैंने देखा है कि लोगों में ये बात फूट डालती है, ये जो सब्जेक्ट है धर्मांतर का। क्योंकि हम सोशल मीडिया और न्यूज़ अगर ओपन करते हैं, सो न्यूज़ चैनल में भी और सोशल मीडिया में भी लोगों में विवाद कंटिन्यू चलते रहता है, डिबेट चलती रहती है इसके ऊपर कि आखिरकार ये ऐसा क्यों हो रहा है। न्यूज़ चैनल में कुछ महीने पहले यही चल रहा था कि मसीह लोग, christian लोग धर्मांतर कर रहे हैं।
हम्म,
दिल्ली में एक सभा हुई थी मसीहों की, जहाँ पर कई हज़ारों और लाखों के तादाद में मसीह लोग एकत्रित हुए थे और वहाँ पर वो एक साइलेंट प्रोटेस्ट कर रहे थे।
हम्म, हम्म, हम्म,
जो हमारी गवर्नमेंट है उनको अपील करी जा रही थी कि जो कुछ भी सताव उनके ऊपर हो रहा है, जो कुछ भी प्रॉब्लम्स वो फील कर रहे हैं, जो प्रॉब्लम्स लोगों के द्वारा उन पर दबाव डाला जा रहा है, सो ये रुक जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
सो कई हद तक मसीहों पर इसका एक बुरा इफेक्ट पड़ रहा है।
हम्म।
सो आप क्या कहना चाहोगे इस टॉपिक के ऊपर कि धर्मांतर ये जो लोग समझते हैं वो इस तरीके से क्यों समझ रहे हैं?
सबसे पहली बात तो अगर बोलूँ भारत देश के विषय में, भारत देश में हर एक को ये आज़ादी है कि वो अपना धर्म बदल सकता है अपनी मर्जी से।
एज एज पर कॉन्स्टिट्यूशन आप बता रहे हो।
हमारा लॉ जो है, हमारा कानून जो है, हमको धर्म को चेंज करने की आज़ादी देता है व्यक्तिगत तौर पे,
हम्म। हम्म।
पर उसके साथ साथ कुछ कंडीशन भी है, उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है।
हम्म।
अभी जैसे कि अभी बात आपने लिया कि मसीह लोग धर्मांतर करते हैं, मैं आज पिछले पंद्रह सालों से yeshu मसीह पे विश्वास कर रहा हूँ।
जैसे कि हम्म। हम्म।
हज़ारों लोग मेरे द्वारा आशीषित हुए, हज़ारों लोगों को मैंने बाइबल की बातें सिखाया हूँ। खुद मैं बाइबल पे विश्वास करता हूँ, yeshu मसीह पे विश्वास कर रहा हूँ पिछले पंद्रह साल से। धर्मांतर करने का एक प्रोसेस होता है। मुझे कोई कहे कि इसने अपना धर्म बदल दिया, ये ईसाई बन गया, ये मुस्लिम बन गया, किसी के कहने से किसी का धर्म नहीं बदलता है।
हम्म।
भारत में धर्म को बदलने के एक प्रोसेस होते हैं। अभी कोई व्यक्ति प्रार्थना सभाओं में आता है, ईश्वर की आराधना करता है और वहां से उसको कुछ अच्छी बातें प्राप्त हो रही है। अगर एक शराबी व्यक्ति अपने जिंदगी में बहुत बुरा जीवन जी रहा है, अगर वो प्रार्थना में आके अपने जीवन को बदलता है, बुरा से बुरा व्यक्ति प्रार्थना सभा में आके अच्छी बातों को सीखता है, अगर उसके जिंदगी में कुछ बातों को लेके परिवर्तन आता है तो इसमें बुरा क्या है?
हम्म। हम्म।
तो उसको धर्म से क्यों जोड़ा जाता है? पहले आप देखो आके कि प्रार्थना सभाओं में होता क्या है। प्रार्थना सभाओं में बाइबल की बातें सिखाई जाती है, परमेश्वर के बारे में सिखाया जाता है। तो आप किसी भी प्रार्थना सभाओं में आके ये आरोप नहीं लगा सकते कि यहाँ पे धर्मांतर हो रहा है। मैं आज हजारों लोगों को बाइबल का वचन सिखा चुका हूँ, खुद बाइबल का वचन सीखा, लेकिन आज तक मैंने अपना धर्म नहीं बदला।
हम्म।
और मैं फिर कहता हूँ वह मेरा व्यक्तिगत निर्णय है कि मैं yeshu को मानूं, राम को मानूं, अल्लाह को मानूं, जिसको भी मानूं, वो मेरा व्यक्तिगत निर्णय है। हाँ, शुरू मैंने कहा कि संविधान हमें अधिकार देता है कि हम अपने धर्म को बदल सकते हैं, परंतु जबरन धर्मांतर नहीं होना चाहिए।
हम्म।
लालच देके धर्मांतर नहीं होना चाहिए।
एग्जैक्टली।
ये हमारा कानून कहता है। जबरन धर्मांतर की जब बात आती है, पिछले कई दिनों से मैं कई सारे ऐसे केसेस बताऊं, ऐसे वीडियो दिखाऊं जो प्रार्थना सभा में घुस के लोगों को अपने ईश्वर का नाम लेने के लिए जबरदस्ती करा रहे। तो जबरन धर्मांतर तो ये हो गया।
हम्म।
किसी भी व्यक्ति को, चाहे मैं yeshu को मानता हूँ या चाहे मैं कोई भी ईश्वर को मानता हूँ, मैं yeshu का नाम किसी के पास जबरदस्ती नहीं बुलवा सकता हूँ। यही चीजें सेम सभी धर्मों के लिए अप्लाई होता है कि आप किसी के ऊपर भी जबरदस्ती आकर नहीं कह सकते कि आप ये ईश्वर का नाम लो। उनको मारा जाता है और कई सारे ऐसे टॉर्चर करके जबरदस्ती ईश्वर का नाम बुलाते हैं। तो जबरन धर्मांतर कौन कर रहा है? मसीह लोग कर रहे हैं कि कोई और कर रहा है?
सो पास्टर, और एक चीज़ मैं इसमें ऐड ऑन करना चाहूँगा।
हम्म।
जैसे कि हम देखते हैं कि कई बार मसीहों पे अत्याचार हुआ है, धर्मांतरण के नाम पे, लोगों को लालच दे के प्रार्थना सभाओं में बुलाने के नाम पे कई बार ऐसे चीज़ों का आरोप लगा है मसीहों पर।
हम्म। हम्म।
सो कई बार इसके बाद में मसीहों को मारा पीटा भी गया है।
हम्म।
और इन सारी घटनाओं को हमने सोशल मीडिया के माध्यम से, यूट्यूब से सुना और देखा है।
हम्म।
बट कई बार ये सारी घटनाएं, ये सारी चीज़ें न्यूज़ में नहीं आती।
हम्म।
जो बड़े बड़े न्यूज़ चैनल्स हैं उसमें ये सारी चीज़ें दिखाई नहीं जाती।
हम्म।
सो आपको क्या लगता है कि ये सारी चीज़ों के पीछे न्यूज़ चैनल जो अपना काम करना चाहिए वो नहीं कर रही है, या उनको इन्वॉल्व होना नहीं है इस चीज़ में?
देखो, पहली बात तो हमारे जो न्यूज़ चैनल है, सेलिब्रिटी का कुत्ता बीमार है उसको दिखाने में बिजी है,
हम्म।
तो सच्चाई कहाँ से दिखाएगी? हमारी मीडिया वो चीज़ नहीं दिखा रही है जो दिखानी चाहिए।
हम्म।
कहीं न तो कहीं जो न्याय का उम्मीद कर रहे उनकी आवाज़ को दबाया जा रहा है
हम्म।
और ये साफ तौर पे दिखाई दे रहा है। कल आप कुछ बोलोगे आपका आवाज़ दबाएंगे, आज मैं कुछ बोल रहा हूँ मेरी आवाज़ को दबाने का प्लान भी करेंगे, क्योंकि आज लोगों को सच्चाई नहीं सुनना है, रियल खबर नहीं दिखाना है। जो लोगों के ऊपर अत्याचार हो रहा है, जो लोगों के ऊपर प्रॉब्लम्स हो रहा है, ये चीज़ें आज नहीं बताया जा रहा है। इसके पीछे कारण है क्योंकि देखो, जो दिखता है वो बिकता है। आज के दुनिया का यही फंडा है।
हम्म।
रियलिटी बता के कोई फ़ायदा थोड़ी मिलने वाला है। आप झूठ बताओ इस दुनिया में, आपको बहुत कुछ मिलेगा। यही सत्य है, इसके कारण दबाया जा रहा है।
हम्म।
पर लेकिन देखो, सच्चाई कभी छुपती नहीं। यह सदियों से देखा गया है कि आज तक कितनों ने सच्चाई को छुपाने की कोशिश की, लेकिन सच्चाई एक दिन उभर के ज़रूर आई।
ओके, सो अब जो मेरा अगला सवाल होगा ये एक ट्रिक क्वेश्चन होगा।
अ, जैसे कि हम जानते हैं मसीहों पर झूठे आरोप लगते हैं और अ, कई बार लोग अपोज करते हैं उस चीज़ का, लेकिन क्या ऐसी बातें हैं कि सच में कभी मसीहों ने धर्मांतरण किया है?
हम्म।
क्योंकि हम न्यूज़ चैनल में और हिस्ट्री में अगर देखेंगे सो अंग्रेज़ों को जब भारत में आना था वो एक बिज़नेस के माध्यम से आए और जब वो आए तब उन्होंने अपना प्रोपेगेंडा यूज़ किया। धीरे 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 वो इस्टेब्लिश होते गए, लोगों पर अत्याचार करते गए और कई हद तक इतिहासकारों का ऐसा मानना है कि उसके बाद धीरे धीरे ये चीज़ें ज़्यादा बढ़ती गई।
हम्म।
इसमें और एक चीज़ ऐड ऑन हो सकती है, पुर्तगीज़ जब थे, जो अंग्रेज़ों से पहले थे, उन्होंने भी कई हद तक इस चीज़ को यूज़ किया। सो क्या आपको ऐसा लगता है कि इंडिया में इनके रहने के बाद में ये प्रोपेगेंडा ज़्यादा चलने लगा, धर्मांतरण का विषय ज़्यादा बढ़ने लगा इनके बाद में?
बात अगर इतिहास की करें तो हर धर्म जब सत्ते पे आया, पावर पे आया, तो कहीं न तो कहीं लोगों ने उसका इस्तेमाल ज़रूर किया। कुछ लोगों ने उसको बुरे तरीके से इस्तेमाल किया, कुछ लोगों ने उसको सही तरीके से इस्तेमाल किया। और देखो, इतिहास इस बात की गवाह है, हर बार के लिए जो धर्म पावर में आता है, कहीं न तो कहीं ये चीज़ देखने में मिला है कि कई धर्मों ने लोगों पर अन्याय भी किया है, कई धर्मों के लोगों ने अन्याय भी किया। बट मैं किसी धर्म को यहाँ पे ब्लेम नहीं करना चाहता हूँ। मैं बात जब मसीहों की कर रहा हूँ तो आपने मुझसे पूछा क्या मसीह लोगों ने कभी किसी को लालच दे के या दबाव के साथ इतिहास में किसी का धर्मांतर किया है क्या? देखो, ये चीज़ें इतिहास में हुई ज़रूर होगी, मैं नहीं कहता हूँ कि कभी नहीं हुआ रहेगा, बट लेकिन मसीहों का कॉन्सेप्ट आपको समझने की ज़रूरत है।
हम्म। जैसे कि?
जैसे कि अगर बात आती है मसीहों का तो वो सब चीज़ें yeshu मसीह से जुड़ी है। आप मसीहों का सिद्धांत की ओर ध्यान दो, क्योंकि हर धर्म में दो से तीन ऐसे कुछ लोग होते हैं जो पूरे धर्म को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। देखो, बात आता है मुस्लिम्स की, बात आता है हिंदू की, बात आता है ईसाइयों की, तो हर धर्म में कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कट्टरवादी होते हैं, वो पूरे धर्म को कहीं न तो कहीं कलंक लगाने का काम करते हैं।
हम्म।
तो इसका मतलब ये नहीं कि आप पूरे मसीह समाज को आप झूठा ठहराओ या गलत कहो, या पूरा आप मुस्लिम समाज को गलत कहो, या पूरे हिंदू समाज को गलत कहो।
हम्म। हम्म। हम्म।
हर एक का कॉन्सेप्ट को आपको समझने की ज़रूरत है। तो मसीह समाज का नींव क्या है? नींव है yeshu मसीह। अब जब मसीह yeshu के बारे में मैंने अध्ययन किया तो yeshu मसीह जब इस धरती पे आए तो उन्होंने कोई रिलीजियस की स्थापना ही नहीं की।
वो दुनिया में जब आए तो वो प्यार लेकर आए, वो कोई धर्म को लेकर नहीं आए। और पूरा बाइबल मैंने पढ़ लिया, पूरे बाइबल में मसीह बनने के बारे में, ईसाई बनने के बारे में कहीं पे कुछ लिखा ही नहीं है कि आप ईसाई बनो तो आप चंगे होगे, आप ईसाई बनो तो आप स्वर्ग जाओगे, आप ईसाई बनो तो ही आप yeshu को जान पाओगे।
हम्म।
ईसाई बनने के बारे में बाइबल कहीं पर कहती ही नहीं है।
मेंशन ही नहीं है कुछ।
हाँ, लेकिन बाइबल सही बनने के विषय में कहती है कि आप सही बनो।
हम्म।
और yeshu मसीह का इस दुनिया में आने का जो मकसद था वो क्रिश्चियनिटी को बिल्ड करने के लिए, या उन्होंने कहीं पर ऐसा तक नहीं कहा कि मैं ईसाइयों के लिए आया हूँ, मैं मसीह लोगों के लिए आया हूँ, जो मुझ पे विश्वास करेगा वो ईसाई बनेगा, या जिसको मेरे से आशीष चाहिए, जो मुझसे आशीष प्राप्त करना चाहता है वो पहले ईसाई बने।
हम्म।
तो बाइबल कहीं पर भी व्यक्ति को ईसाई बनने को नहीं कहती है। पर जैसे कि मैंने कहा, कई सारे लोग जब धर्म के बेस पे पावर में आते हैं तो उसका कहीं ना तो कहीं गलत इस्तेमाल ज़रूर होता है।
हम्म। होता है, यस।
कई बार कुछ ऐसे लोग होते हैं जो लोगों के ऊपर अन्याय करते, जोर ज़बरदस्ती करते और पूरा थ्योरी को, पूरा कॉन्सेप्ट को चेंज करने की कोशिश करते हैं।
हम्म।
लेकिन मसीह समाज को अगर आप ध्यान से अध्ययन करोगे तो मसीहत कोई धर्म है ही नहीं।
यस।
रियलिटी अगर मैं आपको बोलूं, मसीहत का मतलब क्या है? बाइबल वचन के अनुसार मसीह का अर्थ है अनॉइंटेड पर्सन। अनॉइंटेड पर्सन का दूसरा अगर मतलब देखने जाएगा, परमेश्वर की ओर से एक व्यक्ति अनॉइंटेड इसलिए बनाया गया, अभिषेकित इसलिए किया गया कि वो दूसरों की मदद करे, वह हेल्प करे, टूटे बिखरे लोगों की जिंदगी बनाए, इसलिए मसीहत है। मसीहत कोई धर्म नहीं है, लेकिन कुछ लोगों ने इसको धर्म का एक एंगल दे दिया।
हम्म।
आज भी अगर लालच दे के धर्मांतर होता है, जबरन धर्मांतर किया जाता है, तो ये सरासर गलत है।
यस।
हम इसके पक्ष में नहीं है।
और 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 एक चीज़ मैं इसमें ऐड करना चाहूँगा, जिससे कि आपने कहा कि yeshu मसीह क्रिश्चियनिटी का प्रचार करने के लिए नहीं थे, राइट।
हम्म।
उन्होंने सत्य का मार्ग बताया और सच जो है वो yeshu मसीह, और जैसे yeshu मसीह ने कहा कि मार्ग सत्य जीवन में हूँ, और सच्चाई के मार्ग पर जो भी उन्होंने सेवकाई किया लोगों को वो दिखा। और सही बात है, जितना मैं जानता हूँ yeshu मसीह का खुद का धर्म यहूदी था, राइट।
हम्म तो अगर आपने ये पॉइंट निकाला, यहूदी का पॉइंट, देखो अभी बहुत सारे लोग बोलते हैं हमारे भारत देश के विशेष करके कि yeshu मसीह तो विदेश का परमेश्वर है, वो यूरोप कंट्री का परमेश्वर है।
हम्म। हम्म।
बट yeshu मसीह का जन्म इज़राइल में हुआ, बेथलेहम शहर में हुआ, और जो इज़राइल है वो एशिया का पार्ट है।
हम्म। हम्म। यस।
तो yeshu मसीह तो यूरोप में जन्म भी नहीं हुए,
एशियन है वो।
वो तो एशिया के जगहों पे उनका जन्म हुआ है और उन्होंने वहीं पर अपना सेवा किया।
हम्म।
तो मैं तो कहूँ कि प्रभु yeshu मसीह तो एशिया लोगों का परमेश्वर है। तो देखो, चाहे एशिया हो चाहे यूरोप हो, बाइबल तो कहती है वो पूरे दुनिया के लिए आए और ये सत्य है।
यस
वो खुद christian नहीं थे तो वो दूसरे को कैसा christian बनाएंगे?
यस christian ये टर्म ही yeshu मसीह के बाद आया, राइट?
एग्जैक्टली।
क्योंकि अ, कहीं पर मैंने ऐसा पढ़ा था कि christian मतलब जो yeshu मसीह के साथ जो लोग होते थे उनको christian कहा जाने लगा। जैसे हम इंडिया में रहने वाले लोगों को इंडियन कहते हैं, अमेरिका में रहने वाले लोगों को अमेरिकन कहते हैं, वैसे ही yeshu मसीह के साथ जो चेले थे, yeshu मसीह के साथ जो सेवकाई करते थे, जो हजारों की भीड़ उनके बाद उनके अ, कहे के अनुसार जो काम कर रही थी, उन लोगों को christian कहा गया।
हम्म। हम्म।
क्राइस्ट जो मसीह था और जो मसीह के साथ रहते थे उन्हें christian कहा गया।
हम्म। तो मसीह का अर्थ है बचाने वाला। तो yeshu मसीह इस दुनिया में बचाने के लिए आए। तो जो लोग yeshu मसीह के चेले थे उनको उसी नाम से जाना गया।
यस यस
तो इसको धर्म बनाया गया। मसीहत धर्म नहीं है, इसको धर्म बनाया गया।
हम्म।
इसके कारण आज भी हम कहते हैं हम मसीह ज़रूर है, पर हम कोई धर्म से ताल्लुकात नहीं रखते।